डिजिटल भारत के निर्माड हेतू, सरकार ने कई कदम उठाए हैं। जैसे डिजिटल भुक्तान का विस्तार, पोस्टल पेमेंट बैंक, समान सेवा केंद्रों का विस्तार, इसी श्रंखला में ग्रामीर भारत में पंचायती राज मंत्राले की ये कड़ी पंचायतों के परिवर्टन हेतू है। इस एप्लिकेशन से ना किवल पंचायतों की गतविध्यों की रिपोर्टिंग में सुधार होगा, बल्कि योजना की व्यापक्ता बढ़ेगी। इग्राम सुराज एप्लिकेशन से किसी भी ग्राम पंचायद की पूरी जानकारी एक ही स्थान पर मिल जाएगी, जैसे सरपंच, पंचों और पंचायद सच्यू का विवरण, वित्त विवरण, परिसंपत्ति का विवरण, ग्राम पंचायद विकास योजना, GPDP में की गई इग्राम सुराज एप्लिकेशन वर्क बेस्ट अकाउंटिंग पर केंद्रित है, इसके दोरा GPDP में प्रस्तावित प्रते गद्विधियों में किये गए हर विवरण उपलब्ध है, योजनाओं के विशलेशन के लिए ब्लॉक और जिला इस्तर के प्रतिनिधियों के पास उतकरष्ट जानकारी सुलब होगी। पर की जा सकती है। पंचायत की जानकारी को सुविधा जनन और शेग्र उपलब्ध करने के लिए उपियोग करता नागरिक, गूगल प्ले स्टोर से इग्राम सुराज मोबाइल एप भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब यह जानकारी आपकी उंगलियों पर होगी। मोबाइल एप के माध्यम से चैनित पंचायत के सदस्यों की जानकारी, पंचायत की गतविधिया, गतविधि का नाम, योजना का नाम और राशी। चुने गए वित्य वश के लिए आमदनी और खर्च संबंधी जानकारी मिल जाएगी। इग्राम सुराज एप्लिकेशन के माध्यम से पंचायती राज संस्थाओं के कारिकलापों, गतविधियों, योजना निर्मार, बजट आवंटन, योजनाओं की निग्रानी इत्यादी की जा सकती है। सुचना तक्नीक का प्रभावी उप्योग करना ही इस प्रनाली का उद्देश है। सशक्त पंचायतों से ही होगा सशक्त भारत का निर्मार। इग्राम सुराज एप्लिकेशन देश की पंचायतों को समर्पित है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा इग्राम सुराज एप्लिकेशन शुरू किया जा रहा है